क्राइम ब्रांच लखनव वा थाना मडियाओं की संयुग पुलिस टीम द्वार बंद घरों की रेकी कर ताला तोड़ कर चोरी करने वाले आरूपियों को गिरफतार किया गया साथ ही चोरी के सामान भी बरामत किये गए आज दिना गिकतीस आर्ट दौसर चोबवीस को सुबा के टाइम पर मुख्बिर खास सूशना पर मडियाओं पुलिस टीम और सेंट्रल क्राइम ब्रांच द्वारा चार शातर चोरों को गिरफतार किया गया है जो बंद घरों में ताला तोड़ के चोरी करने का गटनाओं का दिया जाता था किरफतार किया गया मुल्जिमों का पैचान ऐसे है मोहमत शाजाद उर्फ शेरा पोत्र मोहमत सलीम राहिल साहिल अंसार विपिन पोत्र गंगाराम साविता देवी उर्फ सारिका पतनी राज बहदूर निवासी मडियाओं तो इन चारों अभ्युक्त गंड जो तीन मर्द है उनके द्वारा गर के अंदर प्रवेश करता था और चोरी करता था और जो महिला है इसकी रोह में वो रक्की का काम करता था और जब मर्द गर के अंदर चोरी करता था ये बाहर गली में पैदल इदर उदर ठैलते रहता था ताकि कोई अगर गर के तरफ आ ताके जूलास के वही पे गिरवी पे रखने के लिए या बेजने के लिए वो कोशिश करता था तो एक तरफ से देखा जाएंगे तो माल का बेजना और माल से पैसा निकालने के का महिला का था और छोड़ी करना बाकी तीन मर्द गाता है अभी जो गिरफतार किया गया ग्यांग में अभी तक जो पूछास में ये सामने आ रहा है कि मोहमत शाजात ही इसका पुरा गिरव का लीड है और इनके दौरा काफी ज़्यादा गटनाओ किया है लगबक पुलीस दौरा आठ लाक रुपे का माल बरामत किया गया है एवं इस गटना में प्रयुक्त मोटर साइकल जो लाल रंग का मोटर साइकल है वो भी पुलीस दौरा बरामत किया गया है इस विशह पर इस पुरा गिरव के गलाफ आगे ग्यांक शराक का भी कारवई किया जाएंगे और अनजगरिद फूप से इनके दौरा आरज़ित किया गया संपत्ती को सरकार के तरफ स्कुर करने का भी कारवई किया जाएंगे इन सब की मुलाकार कैसे है आपस में जा चुका है तो उनका मुलाकार जेल में गुआ था और इनका मैला का दोस्ती उसके बाद में हुआ था जैसे मैंने बताए कि ये तीनों अभियोग तापस में जेल में मिला था और साथ में काम करने के लिए नर्ने लिया था किस प्रस्ट नहीं है कि कब से ये मैला इस गरोर में बाग है जैसे अभी जितना हाल में जितना गटना किया है यह CCTV फूटेश जो हमको गटना सलसे मिली है इसमें से यह मैला और बाकी लोग उसमें मौजुद होना verified है यह सब क्या पुछ करते हैं अभी कास्टोर से इनके द्वारा कोई काम करना यह सामने नहीं आए जब प्रादर में रूप से यह चोड़ी करते है जो मास्टर मैंट सहया है क्या इन लोगों कर किसी का कुछ हो फैंश रिएशन चाब में तो अभी इस विशे पर ज्यादा जां और इसका पहास वास तो बहाँ का है यह किराया पे रहे के काम करते हैं ते सारी क्लीए यहां पर मकान परत्तर इसमें सहबिता देवी को एक खुछ का मकान है मडियाओं शेत्र में और बाकी लोग इधर-ओधर किराय पर रहे करता है देश विदेश की ताज़ा खबर पाने के लिए हमारे चैनल NTV निश्पक्ष को सस्क्राइब करें वा बेल आइकन दबाना ना भूलें